हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक दूसरे के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक और crosia का डिज़ाइन लाई हूँ, जिसको आप लोग किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, जैसे बेबी ब्लैंकेट, मफलर, अपने लिए मफलर बनाइए या बच्चों के लिए, और बेबी कैप में भी डाल सकते हैं, बेबी ब्लैंकेट में डाल सकते हैं और Toran Patti में डाल सकते हैं, बेबी जैकेट में भी डाल सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग जो भी चीज़ बनाइए वो चेन से स्टार्ट कीजिएगा और हर एक चेन से आपको एक लाइन पहले डबल crosia बनाना है। तो आप इसके लिए दस नंबर की crosia और फोर प्लाई वूल लीजिएगा। अगर आप लोग टू प्लाई या थ्री प्लाई कोई भी वूल से बना सकते हैं इस डिज़ाइन को, और उसके मुताबिक आप लोग crosia लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि डिज़ाइन आप लोगों को समझ में आ जाए। तो सबसे पहले आपको दो डबल crosia छोड़कर यहाँ बीच में आपको एक डबल crosia, दो, तीन, चार crosia, फिर दो चेन, फिर इसी बीच में आपको सेम जगह पर चार डबल crosia और बनाना है। दो, तीन, चार, फिर आपको एक, दो। तो फिर फ्रेंड्स आपको दो चेन यहाँ पे बनाना है और पांच डबल crosia के बाद आपको यहाँ पर इसमें एक डबल crosia, फिर दो डबल crosia, तीन, चार, पाँच, पाँच डबल crosia के बनाने के बाद आपको crosia इस तरह से ये फर्स्ट वाले डबल crosia से निकालना है crosia को, और फिर इस फंदे को आपको इस तरह से इसके बीच से आपको निकालना है और सिंपल crosia से इसको ज्वाइंट करना है। और फिर एक, दो, दो चेन डालेंगे और फिर यहाँ पर आपको चार डबल crosia छोड़कर फिर यहाँ आपको एक, दो, तीन, चार, चार डबल crosia, फिर दो चेन, फिर सेम इसी पर, इसी जगह पर चार डबल crosia और बनाएंगे, दो, तीन, चार, और फिर दो चेन, फिर यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, चार, पाँच, पाँच डबल crosia छोड़कर यहाँ पर पांच डबल crosia बनाएंगे। एक, एक जगह में आपको पांच डबल crosia बनाना है, तीन, चार, पाँच। फिर crosia से इस फंदे से crosia निकालना है और फर्स्ट वाले डबल crosia के ऊपर से आपको crosia डालकर इस फंदे को इस तरह से सिंपल crosia से इसको ज्वाइंट करना है। फिर दो चेन और फिर हम यहाँ पे चार डबल crosia छोड़ेंगे, दो, दो, चार, और फिर यहाँ चार डबल crosia. तो आपको फर्स्ट लाइन इसी तरह से बनाना है। तो आप लोग दूसरी लाइन, मैं इस लाइन को पूरा करने के बाद आप लोगों को बता
तो आपको फिर यहाँ से सिंपल crosia चलाते हुए यहाँ तक आना है और फिर इस बीच में आपको पांच डबल crosia बनाना है, दो, तीन, चार, पाँच, और फिर, फिर फंदे से crosia निकालेंगे और फर्स्ट डबल crosia से आपको इस तरह से फंदे को खींचना है। फिर एक, दो, दो चेन और फिर आपको यहाँ से इस तरह से फिर यहाँ पर चार डबल crosia, एक, दो, तीन, चार, फिर दो चेन, फिर सेम इसी बीच में आपको चार डबल crosia और बनाना है।
दो, तीन, चार। और फिर आपको दो चेन और फिर इस डबल crosia के बीच में आपको पांच डबल crosia, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर क्रॉस फंदे से crosia निकालेंगे और फर्स्ट crosia से आपको इस तरह से फंदे को खींचकर यहाँ पर सिंपल crosia से ज्वाइंट करना है। फिर एक, दो चेन और फिर यहाँ जो डबल crosia का बबल्स बनाए हुए हैं यहाँ बीच में आपको चार डबल crosia, एक, दो, तीन, चार, फिर दो चेन, फिर सेम इसी जगह पर चार डबल crosia और बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, साइड में फिर आपको पांच डबल crosia बनाकर फर्स्ट वाले डबल crosia से इस तरह से crosia से इस फंदे को खींचना है और फिर इसको सिंपल crosia से ज्वाइंट करना है और फिर हम इधर मुड़ेंगे और फिर आपको इस बीच से डबल crosia बनाना है। फिर हम फर्स्ट वाले लाइन को दोहराएंगे, एक, दो, तीन, चार, दो चेन, फिर सेम इसी जगह पर चार डबल crosia. तो एक बार आपको आठ डबल crosia बनाना है और एक बार पांच डबल crosia बनाकर उसको आप लोग ज्वाइंट कीजिएगा। तो यहाँ पर फिर आपको इस तरह से बनाना है और यहाँ पर फिर ये नीचे वाले जो लाइन है बीच में इसको बनाना है। तो इस तरह से ये आपका डिज़ाइन ऊपर बनते जाएगा। एक बार इसके बीच में आपको ये डबल crosia बनाना है और इस डबल crosia के ऊपर में आपको इस डिज़ाइन को बनाना है। तो इसी तरह से आप लोग ऊपर बनाते जाइएगा इस डिज़ाइन को। अगर आप लोगों को कहीं भी समझने में दिक्कत हो तो मुझे आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं वीडियो को यहीं समाप्त करती हूँ। Thanks for watching my video.